किशनगढ़ के मुख्य चौराया बालाजी मंदिर के पास में रविवार को उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब दिन दहाड़े बाइक सवार बदमाशों ने एक युवक को गोली मार दी।
International brands and smart watches collection with great offers at Minutes to Style, Station Road, Ajmer and opposite Suchna Kendra, Jaipur Road, Ajmer.
जानकारी के मुताबिक बदमाशों ने युवक पर ताबड़तोड़ कई राउंड फायर किए हैं, जिससे युवक की मौके पर ही मौत हो गई है। मृतक युवक की पहचान हरमाड़ा निवासी भागचंद चोटिया के रूप में हुई है। ये वही भागचंद चोटिया थे जो बहुचर्चित पूर्व विधायक नाथूराम सिनोदिया के पुत्र भंवर सिनोदिया हत्याकांड के चश्मदीद गवाह थे, लेकिन बदमाशों द्वारा ताबड़तोड़ फायरिंग में उनकी हत्या हो गई है। किशनगढ़ में दिन दहाड़े फायरिंग और हत्या करने के बाद आरोपी मौके से फरार हो गए और अब अजमेर एसपी कुंवर राष्ट्रदीप घटनास्थल पर पहुंचे हैं। घटनास्थल पर घटना की जानकारी मिलते ही एडिशनल एसपी किशन सिंह भाटी, पुलिस उपाधीक्षक पार्थ शर्मा, सांसद भागीरथ चौधरी, पूर्व विधायक नाथूराम सिनोदिया और विधायक सुरेश टांक भी पहुंचे हैं। जानकारी के मुताबिक फिलहाल शव को यज्ञनारायण अस्पताल की मोर्चरी में रखवा दिया गया है, लेकिन इस तरीके से दिन दहाड़े एक बार फिर किशनगढ़ में फायरिंग होने से क्षेत्रवासियों में भय का माहौल पैदा हो गया है। वहीं दूसरी ओर अब इस मामले में राजनीतिक सक्रियता तेज हो गई है। भाजपा के नेताओं ने घटना पर मुख्यमंत्री और गृहमंत्री ashok gehlot से जवाब मांगा है, तो वहीं सांसद हनुमान बेनीवाल ने मामले में ट्वीट कर बदमाशों को जल्द पकड़ने की अपील की है। बेनीवाल ने ट्वीट किया, श्री ashok gehlot जी, अजमेर जिले के किशनगढ़ में हरमाड़ा के सरपंच पुत्र भागचंद चोटिया जी की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी गई। यह राजस्थान कांग्रेस से आपकी पूर्ववर्ती सरकार के समय विधायक रहे नाथूराम सिनोदिया जी के पुत्र की हत्या के मामले में मुख्य गवाह थे। इस मामले में संज्ञान लेवे घटना के षड्यंत्रकर्ताओं व हत्यारों की तत्काल गिरफ्तारी की जाए। खैर, अजमेर पुलिस और फॉरेंसिक की टीम मामले की पड़ताल में जुट गई है और आसपास के सीसीटीवी कैमरे के आधार पर बदमाशों की तलाश भी शुरू कर दी है।